जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। अगर हम इस बात को सच मान लें कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, तो भाई ये बात भी एक मतलब सही तरीके से सिद्ध होगी कि अगर क्लास में एक दो एक ही तरह के बच्चे हैं, उनमें से एक को अगर पिटाई पड़ती है तो दूसरे के भी मन में डर आ जाता है कि यार उसको अगर पिटाई पड़ी तो हो सकता है मुझे ही पड़ जाए। उससे कुछ पायदान अगर हम और ऊपर जाएं तो बॉलीवुड की बात करें तो भाई यहाँ पर भी यदि किसी एक दोनों समकक्ष का कद के अगर सितारे हैं, उनमें से एक सितारे की बड़ी movie अगर फ्लॉप होती है तो दूसरे सितारे के मन में भी व्यापक डर आना स्वाभाविक है कि भैया यार हो सकता है हमारे साथ भी यही हो जाए। अभी हमने हाल के समय में देखा कि दो बड़े बॉलीवुड के दिग्गज अक्षय कुमार और आमिर खान, इन दोनों की ही मूवीज़ का बॉलीवुड के बॉक्स ऑफिस पर बहुत बुरा हश्र हुआ है और जो हश्र हुआ है वो किसी से भी छुपा हुआ नहीं है। तो ऐसे में यहाँ पर सबके सामने अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि यार अक्षय कुमार और आमिर खान को तो चलो बंटाधार हो गया, इनकी movie आई गई, कलेक्शन को लेकर मुंह के बल गिर गई, सब चीज़ें हो गई हैं, लेकिन आने वाले समय में शाहरुख खान, सलमान खान की भी बड़ी बड़ी मूवीज़ रिलीज़ होने वाली, जिसमें कि pathan का नाम और टाइगर थ्री का नाम तो सबसे ऊपर शुमार होता है। इन दोनों मूवीज़ का क्या होगा? क्योंकि अभी तक Boycott ट्रेंड को लेकर जो बात कही जा रही थी वो ये कहा जा रहा था कि भाई Boycott ट्रेंड कुछ भी नहीं होता है, पब्लिक को बस अपनी राय रखने के लिए, ओपिनियन रखने के लिए प्लेटफॉर्म मिल चुके हैं, तो इसलिए पब्लिक वहां पर जाकर कुछ भी बोलती रहती है, लेकिन इनसे कुछ खास फर्क पड़ता नहीं है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के ऊपर। लेकिन जिस तरीके से आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा और अक्षय कुमार की रक्षाबंधन के कलेक्शन निकलकर सामने आए हैं, उनसे एक बात साफ हो चुकी कि भैया फर्क पड़ता है। और अगर आप इस चीज़ को लाइटली ले रहे हैं, मतलब पब्लिक को आपने लाइटली लिया कि नहीं यार ठीक है ये लोग कुछ भी बोल रहे हैं, इनको बोलने दो, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, तो भैया आपके जेब के ऊपर फ़र्क पड़ेगा, पब्लिक movie जाकर नहीं देखेगी और कहीं ना कहीं आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। देखिए अब लाल सिंह चड्ढा की परतें खुल रही हैं, धीरे धीरे सारी चीज़ें निकल कर सामने आ रही है और क्लियर होता जा रहा है कि भाई आखिर क्या चीज़ें थी और किस तरीके से इस movie को बनाया गया, क्या कुछ प्रोपेगेंडा है, क्या कुछ बातें हैं। धीरे धीरे ही सही, क्योंकि जब आपस में लोग डिस्कशन करना शुरू करते हैं तब बातें निकल कर आना शुरू होती हैं और वही चीज़ अब शुरू भी हो चुकी है। अक्षय कुमार की रक्षाबंधन को आप यकीन नहीं मानेंगे, इसी बात का फायदा मिल रहा है। वो movie भले ही कैसी हो अपने आप में, पर क्योंकि लोग लाल सिंह चड्ढा नहीं देख रहे हैं इसलिए रक्षाबंधन को फायदा पहुंच रहा है अल्टीमेटली। तो हो सकता है आने वाले दो दिनों में movie का कलेक्शन थोड़ा बहुत बढ़ जाए। लेकिन इन सब से जो डर का माहौल क्रिएट हुआ है वो डर का माहौल क्रिएट हुआ है pathan के लिए। भाई pathan को लेकर अब Boycott का ट्रेंड अभी से शुरू हो गया, मतलब गेहूं के साथ घुन भी पिसता वो कहावत सुनी है ना, बस वही हो रहा है कि भैया Boycott लाल सिंह चड्ढा तो चल ही रहा है, तो एक काम करो लोगों को याद दिला दो कि pathan आएगी तो भैया उसको ही Boycott करना है। अब यहाँ पर हम कुछ नहीं कह रहे हैं, अगर हम लोग सीधे सीधे तौर पर चलें Twitter की तरफ कि भैया Twitter के ऊपर इस चीज़ को लेकर क्या चल रहा है, तब आपको समझ में आएगा कि भाई Twitter पर तो पूरा माहौल अभी से बन चुका है। अगर आप देखेंगे तो ये देखिए, ये Boycott pathan अभी से शुरू हो चुका है और यहाँ Boycott बॉलीवुड कंप्लीटली चल रहा है, मतलब एक कांस्टेंट तरीके से ये पूरा, आ, जो Boycott ट्रेंड चल रहा है वो चल रहा है। Boycott pathan की तरफ अगर हम चल के देखें तो किस तरह के ट्वीट हो रहे हैं, तो विकास बाल ने लिखा है, request to कट्टर Hindus to show the hashtag boycott Pathaan, done and dusted, coming soon.
देखिए वही एक, अ, जो तस्वीर है वो चल रही है और लोग उसी को लेकर कर रहे हैं। वो भाई साहब लिखते हैं नेवर फॉरगेट Boycott pathan. ये जे एन यू की तस्वीर है दरअसल दीपिका पादुकोण की, जब ये छपाक movie रिलीज होने के पहले अपनी movie के प्रमोशन के सिलसिले में, ओ सॉरी सॉरी, जे एन यू में लोग बच्चों को सपोर्ट करने के लिए वहाँ पर गई थी, कोई प्रमोशन करने नहीं गई थी। उदय लिखते हैं make him and her pay, you know what to do next, boycott Pathaan. इसके आगे गुलविंदर सिंह ने बहुत ही सुंदर तस्वीर लगाई है, there is a true patriotism in children too, हर घर तिरंगा। इसके आगे एक ये तस्वीर है, आशुतोष बंसल लिखते हैं कि Pathaan in real life versus Pathaan in Bollywood. Uh, Mahesh Patel ने लिखा है कि living in India but serving Pakistan silently, mood of the nation throw S R K to Pakistan, time is now come to boycott Pathaan, जय हिंद। यहाँ पर इन्होंने कई सारे रेफरेंसेस भी लगाए हैं। S R K send सलाम to Pakistan and request to watch movies had connection with terrorist Hafiz Saeed. अब इस बारे में मुझे खैर जानकारी नहीं है। और भी कई सारे रेफरेंसेस यहाँ पर दिए गए हैं। इसके अलावा, अ, सेंटी सिंह लिखते हैं in protest of brutal attack Salman Rushdie Rushdie boycott Pathaan. लो सलमान रश्दी का नाम भी यहाँ पर जोड़ दिया गया। शाहरुख खान ने इनको ब्लॉक करके रखा है, आकला ब्लॉक्ड मी। <laughs> बढ़िया है यार। अ, मिशन स्टार्ट Boycott pathan. दरअसल लाल सिंह चड्ढा को लेकर जिस तरह से पूरी, अ, Boycott लाल सिंह चड्ढा वाला ट्रेंड चला था, उसको लेकर अब पब्लिक के अंदर एक उत्साह आ चुका है कि नहीं यार हमारे ये चीज़ करने से भी फ़र्क पड़ सकता है, तो उसी को लेकर अब पब्लिक की पूरा ट्रेंड चला रही है। निकिता लिखते हैं कि Bollywood only wants your money and attention not you. Shahrukh Khan gets angry with an fan tried taking selfie with Akla Khan. यहाँ पर एक तस्वीर का जिक्र किया जा रहा है। दरअसल इसमें, अ, आर्यन खान शाहरुख को फिर एक्सकॉर्ट करने ले गए थे क्योंकि शाहरुख खान गुस्सा आ गया था, एक फैन उनके साथ तस्वीर ले रहा था। हर घर तिरंगा में लिखा है after Laal Singh Chaddha boycott Pathaan, अभी मज़ा आएगा ना बिड़ू। <laughs> ये देखिए Boycott pathan को लेकर चला। Laal Singh Chaddha is a tableau, Hakle's Pathaan is left Aamir Khan and Taimur's Ammi have come to taste, now it's the turn to Hakle's. Hakla Hakla क्यों बोल रहे हैं, अच्छा हाँ ठीक है। अ, रुचित कड़िया लिखते हैं कि S R K after watching boycott Pathaan, जाहिर सी बात है भाई मन तो ख़राब होगा ही कि आने वाले समय में हमारे साथ क्या हो सकता है, इसमें कोई बुराई नहीं है। राजेश वर्मा लिखते हैं कि Shahrukh Khan should not release his bad movie Pathaan in India after seeing the condition of Aamir Khan, otherwise respect will not be saved. इज्जत नहीं बचेगी भैया। इंडियन आशीष लिखते हैं coming soon boycott Pathaan after successfully blockbusted <laughs> boycott Laal Singh Chaddha. देखिए करण सिंह शेखावत ने लिखा है तू भी आजा भाई जल्दी, अब तेरा ही इंतजार है। मतलब अब तो पब्लिक और बढ़ चढ़ के करेगी ये चीज़ें, मतलब आप अब कैसे रोकोगे समझ में नहीं आता। शाहरुख खान ने का एक ट्वीट है यहाँ पर, कब का है भैया ये तारीख समझ में नहीं आ रही है। It's my challenge to entire world that if Narendra Modi ji, ये तो हमको भैया झूठा लग रहा है, ये हम साफ बताना, शाहरुख खान ने चीज़ तो नहीं लिखी है, ये फेक है। अ, ज्ञानी बाबा लिखते हैं कि also Kanhaiya Lal many people was, ये देखिए, अब यहाँ पर हर एक चीज़ का जिक्र होगा। पेंट क्या चल रहा है आप खुद ही देख सकते हैं किस तरह का पेंट चल रहा है। सेंटी सिंह लिखते हैं यहाँ पर कि how the hell on earth Bollywoods could make a movie with racist and casteist name, this is another Khanwood agenda movie. UP में तो गाड़ी के ऊपर भी इस तरह की चीज़ें लिखना बना है कि भैया आप ये pathan और मतलब कास्टिस्ट नेम जो होते हैं, जो अपने सरनेम लोग गर्व से लिखते हैं, वो चीज़ आप नहीं लिख सकते हैं। यूपी में तक बैन है ये चीज़ें। रक्स डक्स लिखते हैं कि if dear Hindus you have a little shame and some respect for your religion, please boycott your jihadiwood and its. मेरे को तो इंतज़ार इस चीज़ का है कि भाई कब अब इस तरह का एजेंडा निकल कर सामने आएगा कि नहीं लाल सिंह चड्ढा तो बहुत बड़ी हिट साबित हुई है, कलेक्शन जो है पूरे झूठे थे, इसका इंतज़ार ये चीज़ भी ज़रूर होती है। क्योंकि स्मार्ट गाय लिखते हैं कि not interested in anti Hindu Islamic filth called Bollywood, boycott Pathaan की उन्होंने बात करी है। राहुल ढोलकिया ने लिखा है, क्या लिखा है, trolling a film because a cast or crew member ideology differs from yours is unfair to the other hundreds who have worked hard to make the film. They have also pinned their hopes on the success of the film to help realize their dreams, spare a thought. अब भाई वो उनको तो भुगतान हो जाता है, मैं बात वही कर रहा हूँ। राहुल ठाकुर लिखते हैं कि now let's start boycott Pathaan to show him who is real king of Bharat. Nobody can take we Bharatiya for granted, he should not challenge us. तो भाई इस तरह के कुछ जो ट्वीट्स हैं वो निकल कर सामने आ रहे हैं। पब्लिक किस तरीके से अब pathan को लेकर अपनी बात सामने रख रही है, अपनी बात को बोल रही है कि भैया pathan में क्या कुछ गलतियां हैं जो कि हमको गलतियों सरीकी लग रही हैं और उन्हीं को लेकर ये सब चीज़ें हो रही हैं। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि अब बॉलीवुड को भी इस चीज़ को सीरियसली लेना पड़ेगा। देखिए चाहे या ना चाहे, अगर पब्लिक किसी बात को लेकर Boycott की बात कर रही है, उनको कोई बातें लग रही हैं, मतलब मुझे पर्सनली ऐसा फील होता है कि अगर आमिर खान ने अपनी movie रिलीज़ होने के पहले जो पीके के जो सीन्स थे वो इंटॉलरेंस वाले मुद्दे के ऊपर एक बार फिर से अगर उन्होंने बात करी होती तो शायद बहुत हद तक चीज़ें सुधर सकती थी। सत्यमेव जयते की भी आज की डेट में कई सारी क्लिपिंग्स वायरल हो रही हैं। एक तो रक्षाबंधन वाली हो रही है जिसमें राखी को लेकर बात करी गई है, तो पब्लिक ये बोल रही है कि जब आप राखी को लेकर इतना बोल सकते हैं तो फिर आप हलाला या फिर तीन तलाक को लेकर आप क्यों नहीं बोल रहे? हलाला को लेकर तो इसमें कहीं भी जिक्र नहीं हुआ है। तो कई सारी चीज़ें हैं जो कि पब्लिक के पास उठाने के लिए हैं और पब्लिक अब व्यापक तौर पर सवाल उठा भी रही है और इसीलिए यहाँ पर ये पूरा जो ट्रेंड है इस तरीका थोड़ा बन पड़ा है कि अब बॉलीवुड को थोड़ा सोचने समझने की ज़रूरत पड़ेगी कि यार हम किस तरीके से चीज़ों को रखें या लेकर चलें कि अब भाई हमारी मूवीज़ पैसा कमा पाए। आपका Boycott pathan को लेकर क्या कहना है मुझे comment करके ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।